नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल कंप्टर मोबाइल एंट टेकनलोजी में एक बार फिट से स्वाकत है आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर आपके फेस्बूक एकाउंट को दूसरे मोबाइल या दूसरे डिवाइस में यूस किया गया है तो अगर आप चाह करेंगे तो चलिए सिखते हैं कि कैसे हम दूसरे डिवाइस में लॉग इन हुए आपके एकाउंट को लॉग आउंट करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आप फेस्बूक पर चले जाए आप ब्राउजर पर भी जा सकते हैं या फेस्बूक के एप पर तो यहां पस हम फेस हम यह सिंपली असी रहने देते हैं तो देखें यहां पर सबसे राइट साइट पर आप देख सकते हैं तो आप उसे क्लिक कर दीजिए जैसे आप क्लिक करते हैं तो आप नीचे आ जाईए और उसके बाद देखिए आपको मिल जाता है सेटिंग का ओप्शन आप सेटिंग क option पे click कर दीजिए setting के option पे click करने के बाद आपको जाना है account setting पे जैसे आप account setting पे आते हैं तो आपके सामने बहुत सारे option मिल जाते हैं general security और दूसरे और option आ जाते हैं तो उन में से कौन से option को आपको choice करना है तो उसके बाद आपको जाना है security and login पे उस पे हम click कर देते हैं उसके बाद यह इस प्रकार interface open हो जाता है तो आपको क्या करना है दिखे second number पे आपके पास है where you logged in इस पे आप चले जाए तो जैसे यहां पास देखे सी मॉर्क option है सी मॉर्क option पे क्लिक कर दीजिए जिसे आपको आपके डिवाइस के information मिल जाए कि कौन कौन से डिवाइस में आपके जो Facebook है उसे login किया गया है तो चलिए यहां पास बहुंच चार है उसमें हमें एक्जांपल के लिए ले ले लेते हैं तो चलिए यहां पास एक एंड्रोइट करके हैं तो हमने इसे सब्सक्राइब करते हैं तो हमने जैसे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस प्रकार जो इंटरफेस है वह ओपन हो जाता है यहां पास लिखा हुआ है कि नॉट यू इफ इट्स वाज नॉट यू लॉग दिन वी कें टैक यू थ्रो अफेव स्टेप टू सेक्यूर यूर एक तो अगर आप नहीं है तो नॉट यू भी कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि वहां से लॉग आउट भस हो जाए मतलब वह जो डिवाइस जिस में यूज हो रहा था उसे यह जो आपकी फेसबूक एकाउंट है वह लॉग आउट हो जाए तो आपको क्यू अगर नहीं भी device में अगर आपको शो होता है कि यह जी इस device में आपके Facebook को login किया गया है तो आप उससे log on कर सकते हैं या first option को क्लिक करके आप अपने जो device है उसे secure भी कर सकते हैं उसके कुछ step है तो यह यह वीडियो इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक कर दीजे ना पसंद आया तो डिजलाइक कीजे अपना कमेंट लिके और हमारे जो YouTube चैनल है उसे subscribe करना मत भूलिए धन्यवात इस वीडियो को देखने के लिए